आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। एससी, एसटी और OBC के प्रभावशाली नेतृत्वों को नहीं उभरने दिया, कांग्रेस के आरोपों के बीच बोले पीएम मोदी। शपथ लेते ही होगी किसानों की कर्ज माफी, सीएम भूपेश बघेल ने किया बड़ा ऐलान। दिल्ली एनसीआर में हवा भी जहरीली, वायु गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में, कई इलाकों में धुंध की चादर छाई। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। एससी, एसटी और OBC के प्रभावशाली नेतृत्व को नहीं उभरने दिया, कांग्रेस के आरोपों के बीच बोले पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर मंगलवार को हमला करते हुए कहा कि इन्होंने अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जाति एसटी और अन्य पिछड़ा वर्ग OBC के लिए काम नहीं किया। कांग्रेस ने सिर्फ अपने लोगों को आगे बढ़ाया। पीएम मोदी ने मध्य प्रदेश के सीधी में कहा, कांग्रेस ने उन्हीं को आगे बढ़ाया जो कि दिल्ली दरबार में हाजिरी लगाते थे। एससी, एसटी और OBC के प्रभावशाली नेतृत्व को कभी नहीं उभरने दिया। इसे दरबारी मानसिकता के कारण सुबह और शाम मोदी को गाली देते हैं। मोदी को गाली देते देते OBC समाज को गाली देने लगे हैं। दरअसल कांग्रेस नेता राहुल गांधी सहित अन्य विपक्षी दल जातिगत जनगणना की मांग करते हुए कह रहे हैं कि मोदी सरकार ने OBC वर्ग के लिए कुछ नहीं किया है। पीएम मोदी ने क्या कहा? पीएम मोदी ने आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस का इतिहास डगर डगर पर झूठ बोलने का रहा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने हमेशा गरीबों, महिलाओं, युवाओं से झूठ बोला और किसानों से भी कर्ज माफी का वादा झूठा किया। उन्होंने दावा किया कि वही बीजेपी सरकार जो कहती है वो हम डंके की चोट पर पूरा करके दिखाते हैं। राहुल गांधी ने क्या कहा था? हाल ही में हुए कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक के बाद राहुल गांधी ने कहा था कि हम बिहार में हुए जातिगत सर्वे की तरह कांग्रेस शासित राज्यों में आगे बढ़ेंगे। हमारे चार में तीन सीएम OBC समाज ही आते हैं। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। शपथ लेती होगी किसानों की कर्ज माफी, सीएम भूपेश बघेल ने किया बड़ा ऐलान। प्रदेश में आज बस्तर संभाग में 20 सीटों पर पहले चरण का मतदान जारी है। लगभग सभी विधानसभा सीटों के मतदान केंद्रों में मतदाता पहुंच रहे और अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे। वहीं दूसरी ओर सीएम भूपेश बघेल आज मुंगेली दौरे पर है। इसी बीच सीएम भूपेश बघेल का बड़ा बयान सामने आया है। सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि मंत्री पद का शपथ लेते ही कर्ज माफी का हस्ताक्षर होगा। आपको बता दें कि सीएम भूपेश बघेल आज मुंगेली दौरे पर है। इस दौरान आज मुंगेली से आम सभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने किसानों की कर्ज माफी की बात पत्रकारों से की। उन्होंने कहा कि मंत्री पद का शपथ लेते ही कर्ज माफी का हस्ताक्षर करूंगा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर।
दिल्ली एनसीआर में हवा अब भी जहरीली, वायु गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में, कई इलाकों में धुंध की चादर छाई। दिल्ली में वायु गुणवत्ता मंगलवार को भी गंभीर श्रेणी में बनी हुई है। दिल्ली एनसीआर में आज सुबह नोएडा की हवा सबसे ज्यादा दूषित है। नोएडा में एक्यूआई चार सौ तिरसठ, दिल्ली में तीन सौ निन्यानवे और गुरुग्राम में छह सौ उनसत्तर दर्ज की गई है। आनंद विहार में एक्यूआई चार सौ बत्तीस, आर के पुरम में चार सौ सैंतीस, पंजाब बाग में चार सौ उनचालीस और न्यू मोती बाग में चार सौ दस रहा। सुबह के वक्त कई इलाकों में धुंध की चादर छाई हुई है। ऐसे में लोगों को मौसम के मेहरबान होने का इंतजार करना होगा। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को रोकते ही हुए हायर सेकेंडरी तब तक के सभी स्कूलों को दस नवंबर तक के लिए बंद करने का आदेश दिया है। वहीं सरकार की ओर से तेरह नवंबर से बीस नवंबर तक के लिए ऑड इवन लागू करने का ऐलान किया गया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store M N S news T S download करें। इंस्टा, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बनी रही MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।